हेलो जी, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब। मैं Renu welcome करती हूँ आप सबका आपके अपनी चैनल में। सुबह का टाइम है, सुबह के साढ़े पाँच या छः बजे का टाइम है। नीचे उठ के आई, झाड़ू लगाई। बाहर का जो है वो ठेका मैंने ले लिया झाड़ू लगाने का, मतलब जो आम के नीचे जो पेड़ है ना हमारे बाहर, उधर से। और वो झाड़ू लगाने के बाद आ गई हूँ डायरेक्ट आपके चूल्हे के पास। आपको ये चूल्हा जो है मैंने बनाया था, आप लोगों ने बहुत सारी राय दी थी इसके बारे में, तो आप लोग बोल रहे थे इसको रिपेयर करना, थोड़ा सा अच्छा करना। मैंने इसको आज सुबह पहले मैं लेके बैठ गई और देखिए मैंने इसको रिपेयर किया और थोड़ी सी मिट्टी बच गई थी, तो मैंने सोचा जो ये है बचा हुआ मतलब मिट्टी जो है इसको मैं यहाँ से लीप देती हूँ, तो थोड़ा सा ये यूज में आ जाएगी और मेरा घर अच्छा लगेगा यार। मैं इसलिए मैं इसमें लग गई हूँ लीपने। और बाहर देखो बच्चे और भैया लोग लगे हैं, मतलब भैया और नैनी के पापा ये लगे हैं पेड़ों की निराई गुड़ाई करने के लिए, मतलब कि उनके नीचे जो खोदी वगैरह लगाने का काम होता है ना, वो काम करने के लिए। और मैं छत पे आके एडिटिंग कर रही हूँ, तो सांस उठ गई है थोड़ी ही। मैंने मतलब मेरी सांस को कंट्रोल भी किया, लेकिन फिर भी उठी हुई है, पता नहीं क्या दिक्कत हो रही है। और यहाँ पे ये सारा निराई गुड़ाई का काम चल रहा है और ये जो काम है ये बहुत डीपली किया जा रहा है। आज महीने में एक बार तो ऐसे डीपली किया ही जाता है। ये जो पेड़ पौधे थे आंधी चलने से इनके बीच में जो खेत के धांसे वगैरह होते हैं ना, वो घुस गए हैं, तो उनको निकालना, इनके बीच से पत्ते निकालना, तो सारा काम एकदम डीपली हो रहा है। तो वो सब पूरा परिवार लगा है, कोई किसी काम में, कोई किसी काम में। और यहाँ पर मैं और राखी दोनों हैं। राखी कर रही है कुर्सियों को साफ। ये चेयर जो है इनके जो हाथ है ना ये बहुत गंदे हो जाते हैं जहाँ पर हाथ रखते हैं, देखो कितना गंदा हो रखा है ना। तो राखी सुबह पहले स्टार्ट हो गई इसमें, और मैं बर्तन साफ कर रही थी तो नैनी के पापा आ गए पीछे से कैमरा लेके <laughs> और उन्होंने थोड़ा शूट कर लिया। और ये आ गए हैं चूल्हे के पास, तो देखो मैंने बाहर वाला चूल्हा जो है ना वो भी लीप दिया था, कितना अच्छा लग रहा है ना। ये हमारा चूल्हा जो है ये सुबह उठते ही जल जाता है, तो मैं इसको इसके ऊपर जो काम हो रहा था उसके होते होते साथ साथ मैं इसको मिट्टी से लीप रही थी, तो ये अच्छे से नहीं लीपा गया, लेकिन मैंने इसको बाहर बाहर से लीपा पोती इसकी कर दी, मतलब ड्राई क्लीन हो गई इसकी, ज़्यादा अच्छे से नहलाया धुलाया नहीं, बस ड्राई क्लीन करके <laughs> ही इसका काम चलाया है। और मम्मी यहाँ पर मेरे को बता रही है चूल्हे के बारे में ही कि इसको ऐसे किया कर, ऐसे किया कर, सुबह पहले उठते ही सारी राय मम्मी बता रही है। मैं ध्यान से मम्मी के पास बैठ के सुन रही हूँ, अच्छा लगता है मम्मी जब ऐसी बातें करती है ना तब। और यहाँ पर राखी जो है वो मम्मी के लिए सब्जी बनाने की तैयारी कर रही है, मतलब कि मम्मी के लिए नहीं पापा जी के लिए राखी काट के देगी और मम्मी उसमें तड़का लगा देगी। और बड़े भैया की जो बेटियां हैं वो खुद से भी तड़का लगा देती हैं, लेकिन राखी को उतना काम नहीं आता अभी सब्जी वगैरह बनाने का, तो ये सिर्फ कट करके दे सकती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं चार बील रखे हुए हैं। ये बील के पेड़ से इतने बील गिर रहे हैं फ़िलहाल, मेरे घर के हर कोने में दो चार बील आपको रखे मिल जाएंगे। और अभी इतने हो चुके हैं, सबको बांटने के बाद में भी बहुत सारे इकट्ठे हो जाते हैं घर पे। और यहाँ भाभी जो है साथ वाली जो ताऊ जी के बेटे की बहू है, वो दोनों, उनका आज जो बिटोड़ा है वो कंप्लीट हुआ था। तो उन्होंने मेरे को आवाज़ लगाई, मैं बाहर जैसे ये जो खेती का काम कर रहे थे ना अभी निराई गुड़ाई का, वो कैप्चर कर रही थी, तो उन्होंने आवाज़ लगाई तो मैं उधर गई। तो मैंने सोचा ये भी कैप्चर कर लेना चाहिए, कितना अच्छा सा इन्होंने ये लगा दिया है। और हमारे हरियाणा से ही बिलोंग करती हैं दोनों भाभियाँ, तो ये ही इधर ऐसे हरियाणा के जैसे मतलब उपले बनाती हैं, बड़े बड़े मोटे मोटे। बाकी राजस्थान में ज़्यादातर छोटे छोटे उपले बनाए जाते हैं, एकदम छोटे छोटे। तो वो जो है एक बार मेरे पास वीडियो भी आया था, मतलब रिक्वेस्ट भी आई थी कि आप ऐसा वीडियो लेके आओ जिसमें कि ये उपले वगैरह दिख रहे हों। तो मैंने सोचा ये थोड़ा सा है ऐसा ही, मैं खुद बना नहीं रही, मेरे पास गाय भैंस कुछ है नहीं, और भाभी जो है वो उसके वैसे ही कंडे जो होते हैं वो ही बनाती हैं। तो मैंने सोचा मैं इसी वीडियो से आप लोगों को दिखा देती हूँ कि कैसे हमारे यहाँ पे बिटोड़ा बनाया जाता है।
उन्नीस साल उन्नीस साल की मोना की बीस साल बाईस साल मार बयान हो बेरे बनता रे कदमा।
बाईस साल हो गए तार ब्याह ने?
हाँ हाँ मन तो कौन
बाईस साल हो गया, बता कोई बता सका है बापे का ब्याह ने बाईस साल होगी।
तेईस ही लाग रही है।
बचपन में ब्याह कर रहे हो कहीं अभी सीधी है।
अरे वो भाई नैनी भी पहन
या राखी गन सीखा है, सिलवार पे टी शर्ट पहनो।
राखी बठिन गई तो या नैनी बोल रही है।
देखा हुआ कहीं की जोर की चल रही है। एक पापा ही खा रहे हैं, नहीं एक पापा तो नहा आएंगे पहले। और अभी जो क्लिप हुई प्ले हुई है ना, उसमें आपने भाभी को देखा, भाभी बता रही थी कि उनकी जो बड़ी बेटी है ना जिसकी शादी हो गई वो उन्नीस साल की हो चुकी है, और भाभी की एज जो है वो अभी आपको दिख रही होगी कितनी छोटी सी है, और भाभी की शादी को बाईस साल हो चुके हैं। सोच कर देखिए, मतलब हमारे जो बुजुर्ग हैं उन्होंने जो पहले के ज़माने में ज़्यादा होता था कि वो कितनी छोटी एज में शादी कर देते थे। अब भाभी की उम्र जो है वो मेरे से ज़्यादा से ज़्यादा दो या ढाई साल बड़ी होंगी, लेकिन एक तो काम में और एक छोटी उम्र में शादी हो जाती है तो उतना मतलब जो बंदा है वो ग्रो नहीं कर पाता, उतनी ग्रोथ उसकी होती नहीं है, बॉडी की उतनी ग्रोथ नहीं होती है। तो भाभी जो है वो उस तरीके से ग्रो नहीं कर पाई। मेरा मकसद ये नहीं है कि मैं बाल विवाह को सपोर्ट करती हूँ। मैंने पिछले वीडियो में बताया था ना कि जो मेरे यहाँ पे बड़े भैया की बेटियाँ उनकी शादी छोटी उम्र में हुई है, वैसे ज़्यादा बड़ी एज नहीं थी, लेकिन बुजुर्ग करते हैं तो क्या कर सकते हैं। तो मैं वो इसलिए कह रही थी कि मैं ज़्यादा बाल विवाह को सपोर्ट नहीं करती, लेकिन बस ये है कि उसमें हम अभी कुछ नहीं कर सकते। हम जैसे बुजुर्ग लोग हैं वो एक एजुकेशन उसकी जो हमारे भतीजे हैं उनकी प्रॉपर हुई है और ऐसा घर उनको मिला है तब उन्होंने शादी की। लेकिन भाभी की तो बहुत ज़्यादा छोटी एज में शादी हुई थी, तो उतनी छोटी एज में नहीं होनी चाहिए। लेकिन बस यह है कि आप जब कॉलेज में जाते हैं उस टाइम अगर लड़की की शादी हो जाती है और अच्छा घर मिल रहा होता है, फैमिली पूरी राजी खुशी उस रिश्ते को कबूल करती है, तो मेरे ख्याल से करना चाहिए। मैंने ये यहाँ पर ये पॉइंट उस दिन भी यही उठाया था और वो पॉइंट मैंने आज भाभी जब बात कर रही थी ना तो मेरे को वो बात दिमाग में आई, तो मैंने यहाँ पे वही बात क्लियर करने की कोशिश की है। और यहाँ जो है वो ड्रम स्टिक्स जो हैं वो तोड़ के लाई गई हैं, बहुत सारे ड्रम स्टिक तोड़ के ले आए भैया। देखो हमारे जो बाहर पेड़ है ना उसकी, और कह रहे हैं इनको साफ़ करके रख लो, सब्जी बनाने की काम आएंगी शाम को। तो यहाँ पे मैं वो ही कर रही हूँ, बस बैठ गई हूँ, साड़ी नहीं पहनी अभी। मैं सोचा जब तक ये सब्जियाँ वगैरह सारी क्लीन नहीं होंगी तब तक साड़ी नहीं पहनूंगी, क्योंकि मेरी आदत है मैं साड़ी वगैरह पहन लेती हूँ और फिर बाद में वो जो है वो गंदी होती है तो मुझसे रहा नहीं जाता, मुझे अच्छा नहीं लगता, मुझे यूँ लगता है कि सारे कपड़े ख़राब हो गए। तो मैं जो काम होता है ना घर का, ये किचन का इस टाइप का काम होता है, वो सारा करने से पहले सूट ही डाल लेती हूँ, वो सारा काम फिनिश करके ही मैं साड़ी पहनती हूँ। और अब इनको इस तरीके से ये पक चुकी है ना, तो इस तरीके से हम बीच में से निकालेंगे और फिर इस छलनी में इसको धो के फिर इसमें तड़का लगेगा प्याज और टमाटर का। तो ये मतलब जो होते हैं ना इसमें वो बाहर बाल से बाल जैसे जो कुछ होते हैं वो दांत के नीचे नहीं आते, वो छिलते नहीं है, मतलब ऐसे मुंह में अटकते नहीं है। तो इस तरीके से निकाल रहे हैं मैं और बेटी मिल करके, और ये सारी निकाल के और फिर इसकी सब्जी बनाएंगे तो वो सब्जी बहुत टेस्टी बनती है। दाल में भी डालते हैं वैसे ड्रम स्टिक्स, लेकिन जब दाल में डालते हैं तो इसका ऊपर वाला एक इसकी काटने की टेक्निक होती है, वो टेक्निक भी मुझे पता है, लेकिन ये वाली जो टेक्निक है ये बुजुर्गों की है। मम्मी ने बताई कि इसको इस तरीके से बीच में से फाड़ के चक्कू से ऐसे निकाल लो तो इसका गूदा गूदा निकल जाएगा, और जो इसका ये बाहर का जो ये रेशा जो बच गया ना, मतलब क्या होता है यार छिलका, आप समझ रहे होंगे, वो बच गया ना, वो फिर नहीं रहेगा ना तो मुंह में वो ज़्यादा अटकेगा नहीं। और यहाँ पर जो है ना मैं बात करती क्योंकि मेरी नैनी जो है ना, मेरी नैनी की बहुत सारी फुंसियाँ हो गई हैं। फुंसियाँ कैसे हो गई, कोई जानवर वगैरह जैसे पहले कभी गांव में नहीं हुए, मतलब हम लोग गांव में रहे नहीं, तो मेरे बच्चों को यहाँ का एनवायरनमेंट सूट नहीं कर रहा। मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर रही थी, लेकिन आज बता रही हूँ, मेरे बच्चों को यहाँ का एनवायरनमेंट सूट नहीं कर रहा, उनको यहाँ पर दाने से हो रहे हैं और फुंसियाँ सी हो रही हैं। मैं आपको अभी दिखाऊंगी नैनी का क्या हाल हो रखा है। नैनी को पता नहीं कोई जानवर काटा है कि क्या हुआ है। मैं घर वालों से बात भी करने वाली हूँ इस मामले में कि उस शायद उसमें जब टीन साइड में रह रहे हैं ना, वहाँ पे ऐसे जानवर वगैरह कुछ हैं, क्योंकि बच्चे जब दिन में उधर खेलते हैं, बैठते हैं, लेटते हैं बेड के ऊपर, तो मेरे ख्याल से वहीं पे खा रहे हैं, क्योंकि बाकी बच्चों के किसी के नहीं हो रहा है ऐसा। नैनी के होता है क्योंकि नैनी वहाँ ज़्यादातर खेलती है। तो नैनी के देखो ये कितने दाने दाने से, एक टाइप से गुमड़ी बोलते हैं हम लोगों के यहाँ पे, और फोड़े टाइप में, मतलब इसमें पानी भरा हुआ है, ऐसे लगता है जैसे कोई जानवर ने काटा हो। तो ऐसे कुछ हो रहे हैं, बहुत सारे हो रहे हैं। मैं इसका यहाँ पर तो दवाई लग गई है, मैं पैर पे दिखाती हूँ, देखो ये देखिए पैर पे, मतलब इस टाइप से छाले टाइप से बहुत सारे हो हो चुके, पेट पे भी हो रखे हैं। तो उन सबको देख कर ना मन थोड़ा सा ये होता है, घबराहट सी होती है कि हम नहीं, रुद्रपुर ज़्यादा अच्छा था, बच्चों की हालत ख़राब हो रही है। मन भी करता है कि यार बच्चे बच्चे जो हैं जो झेल रहे हैं ना वो मुझे अच्छा नहीं लग रहा। देखो कैसे काले काले पैर हो रखे हैं।
बस एक होप के साथ कि नहीं आने वाले टाइम में ये भी यहाँ के एनवायरनमेंट में ढल जाएंगे। ये होप जो है ना वो फिर अंदर अपने आप को मोटिवेट करती हूँ कि नहीं। लेकिन एक माँ जो है ना वो अपने बच्चों को जब तकलीफ़ में देखती है ना तो थोड़ी सी उदास हो जाती है। आज मैं थोड़ा सा डिप्रेशन में हूँ समझ लीजिए, या डीमोटिवेट हूँ। यहाँ आकर का मतलब सोच रही हूँ कि मेरा फ़ैसला कहीं गलत तो नहीं था। मेरे बच्चों की हालात को देखकर मुझे थोड़ा सा ऐसा महसूस हो रहा है, क्योंकि नैनी के ना बहुत सारे हुए हैं। ये देखो ये थोड़ा सा सही हो गया। तो ठीक है, फिर मैं आपको एक नए वीडियो के साथ मिलूंगी। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.